हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ सब ठीक हो गए। दोस्तों, अगर आप C S I R NET June 2020 की तैयारी कर रहे हो तो आज मैं आपके लिए क्या है, एक बहुत बड़ी खुशखबरी लेके आया हूँ, जो कि एनटीए की ओर से है। एनटीए ने क्या है, C S I R national testing जो एजेंसी है उसने क्या है, C S I R NET June 2020 को लेकर क्या है आवेदन प्रक्रिया शुरू कर दी है, जिसकी जो फॉर्म भरने की जो क्या है डेट जो रहेगी वो 16 मार्च से 16 अप्रैल तक रहेगी। C S I R NET देने के लिए क्या एलिजिबिलिटी चाहिए और कब एग्जाम होगा और क्या एग्जाम पैटर्न रहता है, ये सब जो क्या है मैं आपको इस वीडियो के अंतर्गत बताऊंगा। तो मेरे साथ वीडियो के अंतर, वीडियो के अंत तक बने रहे और अगर वीडियो पसंद आए तो ज़रूर वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। और साथ ही साथ अगर आप लोगों ने मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। तो देखिए, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि C S I R NET June 2020 official N T A notification online application open, यानी कि फॉर्म जो क्या है ओपन हो चुके हैं। तो देखिए, जैसे हम नीचे चलते हैं तो यहाँ पे जो है इंपॉर्टेंट डेट दे रखी है। इंपॉर्टेंट जो डेट रहेगी वो है online submission of NET application form जो है 16 मार्च से 15 अप्रैल के बीच क्या है ये फॉर्म आपको भरना होगा। आपके लिए 30 दिन आपके पास दिए गए हैं आपको। Last date of successful transaction fee through last date जो क्या है फीस जमा कराने की वो 16 अप्रैल रहेगी। Correction in particular particular of application from the website only. तो करेक्शन जो विंडो जो खुलेगी, यानी कि अगर आपकी कोई मिस्टेक हो जाती है फॉर्म फिल करते समय तो आप अगर उसमें करेक्शन करना चाहते हैं तो उसकी जो डेट होगी 18 अप्रैल से 24 अप्रैल तक। नेक्स्ट यहाँ पे क्या है, डाउनलोडिंग एडमिट कार्ड है वो 15 मई तक क्या है आपके वेबसाइट पे डाल दिया जाएगा, ऑफिशियली जो वेबसाइट है एनटीए की 15 मई तक। Date of examination C S I R NET June 2020 जो है 21 जून 2020 को क्या है, 21 तारीख को क्या है जून के महीना होगा और 21 तारीख को के जब ये एग्ज़ाम होगा। और मुझे लगता है इस दिन संडे पड़ने वाला, संडे के दिन ये एग्ज़ाम होने वाला है। फिर टाइमिंग फर्स्ट शिफ्ट की जो टाइमिंग है वो साढ़े नौ से साढ़े बारह होगी और सेकंड की जो है ढाई से साढ़े पाँच के बीच होती है। Centre date of the shift joint C S I R NET examination as indicate and the admit card. Display record response and answer key to be announce later website. Exam के बाद उसके बाद आपके क्या रिस्पॉन्स एंड आंसर की आपको क्या है अनाउंस कर दी जाएगी। और related release score N T website दो वीक के अंदर क्या है आपका जो क्या है जो स्कोर बनेगा वो भी शो कर दिया जाएगा। The N T will be conduct on the C S I not NET junior research fellowship and eligibility for lectureship. दो चीज़ों के लिए क्या है ये जो टेस्ट करवाया जाता है, एक जे आर एफ के लिए जूनियर रिसर्च फेलोशिप और दूसरा जो है एलिजिबिलिटी प्रदान करता है लेक्चरशिप असिस्टेंट प्रोफेसर की जो क्या है एलिजिबिलिटी प्रदान करता है। तो इस दो चीज़ों के लिए होता है। इसमें जो क्या है सब्जेक्ट जो है पांच सब्जेक्ट में क्या है ये जो टेस्ट करवाया जाता है, जिसमें Life science, physical science, chemical science, earth science और मैथमेटिकल साइंस। अब मैं यहाँ पे आपको खास तौर से एक बात बता देना चाहूँगा, मैक्सिमम जो ज्योग्राफी वाले जो स्टूडेंट है वो यहाँ पे क्या मेरे को क्या कमेंट करते रहते हैं कि सर हम सी एस आई आर का नेट दे सकते हैं या नहीं दे सकते हैं, हम तो क्या बोलते हैं आर्ट्स से पढ़े, हमारी M A, M A, M S C है, जो भी है। तो मैं उनको एक बात बता देना चाहूँगा कि जो ज्योग्राफी वाले है वो क्या है, जो सी एस आई आर नेट के लिए वो बिल्कुल पूर्ण रूप से एलिजिबल है और वो जो सब्जेक्ट जो इनको भरना होता है वो भरना होता है अर्थ साइंस। आप जो है अर्थ साइंस में क्या है अपना नेट का फॉर्म क्या है फुल फिल कर सकते हैं और उसका क्या है एग्जाम दे सकते हैं। अर्थ साइंस से क्या है आप फॉर्म भर सकते हो। नेक्स्ट स्टेप मैथमेटिक्स भी है। उसके बाद जो है यहाँ पे जो दे रखा है शिफ्ट दे रखी है फर्स्ट और सेकंड जो है, फर्स्ट शिफ्ट जो है मॉर्निंग में है उसका जो टाइमिंग दे रखा है वो है साढ़े नौ से साढ़े बारह बजे, तीन घंटे का पेपर होगा या एक सौ अस्सी मिनट। और सेकंड शिफ्ट जो है उसका जो टाइमिंग है वो ढाई से साढ़े पाँच है, इसका भी क्या है तीन आवर्स जो क्या है आपको एग्ज़ाम के लिए दिए जाएंगे। उसके बाद आप देख रहे हैं कि the test will be conduct in the computer based C B T होगा, कम मोड ओनली, ओनली यानी कि कंप्यूटर बेस्ड होगा ओनली, ऑफलाइन कोई टेस्ट नहीं होगा। ये जो टेस्ट है वो ऑनलाइन ही करवाया जाता है। The candidate who desired to appear the test may see the details in information bulletin C S I R. उसके बाद फीस डिटेल दे रखी है। ऑनलाइन सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन जो है सोलह मार्च तक है, सोलह मार्च से पंद्रह अप्रैल तक है। और लास्ट डेट जो क्या है फीस जमा करवाने की है वो है सोलह अप्रैल है। और आप जो फीस है वो credit card, debit card, net banking, U P I, Paytm आदि से कर सकते हो। फीस जो है इसमें तो यहाँ पे देखिए जनरल के लिए जो है हज़ार रुपये होगा, O B C N C L के लिए पाँच सौ रुपये होगा, S C S T P W D वाले के लिए आर एस ढाई सौ है। Processing charge a good and service taxes जो है G S T are to be paid by the candidate. Candidate can apply joint C S I R NET through only online mode, केवल ऑनलाइन ही आप अप्लाई कर सकते हो उसको। नेक्स्ट है on only one application for be submitted by candidate C S I R June, एक ही एप्लीकेशन एक कैंडिडेट क्या है सबमिट करवा सकता है। उसके बाद है instruction for filling application form, यहाँ पे इंस्ट्रक्शन दे रखे हैं किस तरह से आप क्या अपना एप्लीकेशन फॉर्म भर सकते हैं। सबसे पहले क्या है आप ऑफिशियल साइट पे जाएंगे और वहाँ पे क्या है अपना क्या रजिस्ट्रेशन यूजिंग रजिस्ट्रेशन करेंगे, ठीक है। वहाँ पे क्या आपसे ईमेल आईडी वगैरह मोबाइल नंबर आपको देना है, आपको अपना नाम। फिर उसके बाद है स्टेप टू में क्या है आप एप्लीकेशन फॉर्म क्या है अपना भरेंगे, फुलफिल करेंगे उसको। और उसके बाद क्या है आप क्या है फोटो और सिग्नेचर क्या है सेकंड थर्ड जो स्टेप है फोटो और सिग्नेचर क्या है अपलोड करेंगे। और उसके बाद क्या है अपना जो है वो फीस जमा करवाएंगे, जो कि debit card, credit card, net banking और पेटीएम के थ्रू आप जमा करवा सकते हो। नेक्स्ट है Information bulletin about National Testing Agency, about C S I R fellowship, junior research. Next जो है वो यहाँ पे क्या है, एग्जाम का क्या है पैटर्न्स दे रखा है, pattern of examination. The test will consist three parts, all parts will be consist of objects type multiple choice question. Three will be no break between papers. The subject wise scheme scheme of examination is, कोई भी आपको क्या है बीच में ब्रेक नहीं दिया जाएगा। तो यहाँ पे देखिए टोटल जो क्वेश्चन है तीन जो क्या है पेपर इसमें हो गए, part A, part B, part C. तो जो क्या है टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन जो है पार्ट ए में जो क्या है आपसे क्या है बीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे और बीस में से आपको क्या है maximum number of question attempt पंद्रह क्वेश्चन करना है और सभी के जो क्या है दो दो मार्क्स है और इसमें क्या है नेगेटिव मार्किंग जो क्या है जीरो पॉइंट फाइव की है। फिर पार्ट बी में जो क्या है आपसे क्या है टोटल चालीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे और पैंतीस क्वेश्चन आपको करने हैं और टू टू दो नंबर के मार्क्स दो दो नंबर के हो गए और उसके बाद इसमें भी क्या है जीरो पॉइंट फाइव की क्या है नेगेटिव मार्किंग है। पार्ट जो सी है वो उसमें साठ क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे और मैक्सिमम नंबर ऑफ क्वेश्चन जो है आपने अटेम्प्ट करने हैं वो पच्चीस ही करना है और चार चार नंबर का क्या है एक क्वेश्चन होगा और नेगेटिव मार्किंग का जो रूल है उसमें क्या है एक जो नंबर है वो आपका लेस होता जाएगा। टोटल जो है यहाँ पे देख रहे हैं आप एक सौ बीस, पचहत्तर, दो सौ। लाइफ साइंस ये जो था हमारा जो मैंने बताया वो केमिकल साइंस का था। नेक्स्ट जो अगर लाइफ साइंस की बात करें तो इसमें क्या है, इसमें भी क्या है टोटल पार्ट ए में जो क्या है टोटल बीस क्वेश्चन आएंगे, उसमें से पंद्रह करने हैं आपने, दो दो नंबर क्या है और जीरो पॉइंट फाइव मतलब ठीक जिस तरह से क्या केमिकल साइंस में उसी तरह से इसमें भी है। पार्ट बी में क्या है यहाँ पे क्या है पचास क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और पैंतीस आपको करने हैं और दो दो नंबर के जीरो पॉइंट फाइव जो क्या है नेगेटिव मार्किंग है। पार्ट सी में जो क्या है पिचहत्तर क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे और पच्चीस क्या है आपने अटेम्प्ट करने हैं और चार चार नंबर के और एक मार्क्स क्या है नेगेटिव, नेगेटिव मार्किंग है। पर क्वेश्चन क्या है एक, अगर एक क्वेश्चन गलत होता तो आपका एक मार्क्स क्या है काट दिया जाएगा। नेक्स्ट है earth science, mathematical science, physical science, इसी तरह के है। इनका सबका क्या है एक जैसा क्या है प्रोसेस रहेगा, एक पैटर्न रहेगा। Subject of the test chemical science, earth science, life science, mathematics, ये सब मैंने बता दिया आपको। टाइमिंग ऑफ एग्जामिनेशन साढ़े नौ से ये भी बता दिया, सब कुछ बता दिया। Entry into the examination centre सात से साढ़े आठ बजे के बीच क्या है एंट्री होगी। Entry of the examination hall room number आठ पैंतालीस से नौ। चेकिंग एडमिट कार्ड नौ से सवा नौ। Setting the seat in the examination hall सवा नौ और जो इवनिंग शिफ्ट वाले का वो ढाई दो पंद्रह। डिस्प्ले रिकॉर्ड रिस्पॉन्सिव उसके बाद क्या है सब अनाउंस की जाएगी एग्जाम के बाद। तो इस तरह से एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, आपको क्या है, आपके पास क्या है, मास्टर डिग्री होनी चाहिए, एमएससी होनी चाहिए, या उसके इक्विवेलेंट कोई डिग्री जो हो, जैसे बीटेक, फार्मा, एमबीबीएस आदि की वो डिग्री होनी चाहिए। और उसमें क्या है, आपके पास क्या है, जनरल कैटेगरी में जो है आपको क्या है फिफ्टी परसेंट फाइव जो परसेंट क्या है मार्क्स होने चाहिए। और अदर्स जो कैटेगरी के लिए, अदर्स कैटेगरी के लिए क्या है पाँच परसेंट की छूट जा, दी जाती है, जैसे O B C, S C, S T, non creamy layer, E W S वाले जो जितने भी हैं उनको क्या है फिफ्टी परसेंट जो मार्क्स है वो क्या है अपने पीजी में कंपलसरी है। तब आप क्या है ये फॉर्म क्या है फुलफिल कर सकते हैं, आप ये एग्ज़ाम दे सकते हैं। उसके बाद जो क्या है एज लिमिट यहाँ पे दे रखी है, एज लिमिट जो है जे आर एफ के लिए जो है अट्ठाईस ईयर ऑन, भाई अट्ठाईस ईयर से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। क्या है दो हज़ार बीस, एक एक दो हज़ार बीस में क्या है अट्ठाईस ईयर से ज़्यादा नहीं हुई हो उसकी एज लिमिट जे आर एफ के लिए। लिमिट में भी relaxation of the five year case of S C S T person with disability. उसके बाद क्या है पाँच परसेंट का जो क्या है रिलैक्सेशन दिया जाता है, छूट दी जाती है एस सी एस टी वालों के लिए। और पी डब्ल्यू डी यानी कि पर्सनल विद डिसेबिलिटी जो कोई अपंगता हो, अपंग हो। Female applicant and three years in case of OBC, अगर कोई ओबीसी या नॉन क्रिमिनल ईयर है या फीमेल जो है उनके लिए क्या तीन साल की क्या छूट दी जाती है। Schedule for submission of application form CSIR NET, ये सब मैंने ऊपर आपको बता दिया था, पहले बता दिया था क्या कब से कब क्या है, ऑनलाइन सबमिशन कब से कब फॉर्म भरा जाएगा, ये सब मैंने बता दिया है। डेट ऑफ एग्जामिनेशन इक्कीस जून होगी। तो इस तरह से fee concession provision with disability, जो पर्सनल डिसेबिलिटी जो है अगर आपके पास क्या है चालीस परसेंट से ज़्यादा है तभी आपको क्या है उसमें क्या है छूट मिलेगी। नेक्स्ट है how to apply application process U C C NET ready online application form apply registration. सबसे पहले जो स्टेप में क्या है आपने भाई यहाँ पे प्रोसेस समझा रखा है कि किस तरह से आपने क्या अप्लाई करना है। सबसे पहले आपने रजिस्ट्रेशन करवाना है, ईमेल आईडी मोबाइल नंबर यहाँ पे वहाँ पे आपको देना, जो भी वहाँ से आपसे पूछा जाएगा। उसके बाद क्या है आपने note down the system generate application number क्या आपको मिल जाएगा, उसको आपने नोट करना है। और क्या है यहाँ पे जो भी आपसे डिटेल मांगी वो आप सारी डिटेल देके आपने फॉर्म क्या है फुलफिल करना है। उसके बाद क्या है आपको फ़ोटो और इमेज क्या है आ, अपलोड करना है, उसका जो साइज़ है यहाँ पे दे रखा है। और मैं एक बात और बता देना चाहूँगा कि जो आप वहाँ पे ना फ़ोटो लगाते हो ना फॉर्म पे, उसको क्या है आप संभाल के रखेंगे, क्योंकि जब आप एग्ज़ाम देंगे तो उस टाइम जो क्या है उसकी क्या ज़रूरत पड़ेगी आपको, बिल्कुल वही फ़ोटो आपको वहाँ पे चाहिए होता है। तो इस बात को क्या है ज़रूर याद रखें। फिर उसके बाद क्या है, make a payment form S B I I C I, उसके बाद आपने पेमेंट बना बनानी है, फीस जमा करवानी है, जो कि आप किस तरह से कर सकते हैं, पेटीएम कर सकते हैं, S B I, I C C I, gateway, debit card, net banking के थ्रू, यानी कि ऑनलाइन आप फीस जमा करवाएंगे। तो उसके बाद जो क्या है आप जो है download save the print copy of confirmation page after successful री, उसके बाद आपने जो क्या है जो कन्फर्मेशन जो पेज होगा उसकी क्या कॉपी क्या है प्रिंट कर देनी है और अपने पास क्या है रख रख देनी है फ्यूचर रेफरेंस के लिए। तो इस तरह से क्या है आप अपना जो क्या है फॉर्म फुलफिल कर सकते हो। तो यही है इसमें। बाकी अगर आप लोगों ने को कुछ समझ ना आए तो आप मुझे क्या है व्हाट्सएप कर सकते हैं, मैं आपकी पूरी सहायता करूँगा जितना मुझे ज्ञान होगा। मेरा व्हाट्सएप नंबर जो है वो है अठहत्तर जीरो इकहत्तर पैंतालीस थ्री जीरो वन। इस पर आप मुझे कभी भी व्हाट्सएप कर सकते हैं। यही है, बाकी इसमें कुछ नहीं दिया हुआ है, जो इम्पोर्टेंट था वो मैंने आपको बता दिया है। तो साथियों अगर वीडियो पसंद आई होगी तो ज़रूर वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसका फ़ायदा पहुंच सके। और साथ ही साथ अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आपके यूट्यूब चैनल पर मिल सके। तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।